हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज मेरे किचन में बन रही है वेज चीज़ पनीर सैंडविच। आप इन्हें सैंडविच मेकर की जगह तवे पर भी बना सकते हो। मैंने पहले वीडियो में फ्राई पैन में गार्लिक ब्रेड और थ्री layer sandwich कढ़ाई में बनाकर बताई है। आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। ये सैंडविच झटपट बन जाती है और बच्चों और बड़ों को नाश्ते में हेल्दी रहती है। तो अब हम सैंडविच बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड ली है। सबसे पहले एक ब्रेड पर हरी धनिया की चटनी डाली है। इसको चारों तरफ ब्रेड के ऊपर फैलाएँगे, चारों कोनों पर नाइफ़ की सहायता से। थोड़ी कम है और डालेंगे और इसे पूरी ब्रेड पर इसी तरह से फैला लेंगे। इस पर पूरी फैल गई है। आप वाइट ब्रेड की जगह ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब इस पर पनीर की स्लाइस लगाएंगे। हमारी पनीर की स्लाइस छोटी है, इसलिए चारों कोनों पर चार स्लाइस लगाएंगे। ये स्लाइस भी लग गई हैं। अब इसके ऊपर प्याज की पतली पतली स्लाइस रखेंगे। प्याज की स्लाइसों के ऊपर चीज़ स्लाइस रखेंगे। इसको रखने के बाद में इस पर ऑरिगेनो चारों तरफ थोड़ा थोड़ा फैला देंगे चुटकी की सहायता से। अब इस पर डालेंगे थोड़ी थोड़ी चिली फ्लेक्स, जिससे हमारी सैंडविच चटपटी बनेगी। अब हम दूसरी ब्रेड पर पिज़्ज़ा पास्ता सॉस डालेंगे और चाकू की सहायता से इसे चारों तरफ फैलाते हुए फैला देंगे। हमने पूरी ब्रेड पर लगा दिया है। सॉस के ऊपर डालेंगे मेयोनीज। इसे भी चाकू की सहायता से चारों तरफ फैलाएंगे और इस ब्रेड को चीज़ के ऊपर रखेंगे। और हम ब्रेड के ऊपर एक चम्मच शेजवान सॉस डालेंगे और ब्रेड पर चम्मच से चारों तरफ फैलाएंगे और सॉस के ऊपर एक चम्मच के करीब मेयोनीज डालेंगे और चाकू से चारों तरफ फैलाएंगे। और अब इसके ऊपर पनीर स्लाइस लगाएंगे, एक एक करके चार लगाएंगे। पनीर स्लाइस हमने लगा दी हैं। अब इनके ऊपर पतली पतली खीरा की स्लाइस लगाएंगे और साथ ही टमाटर स्लाइस भी लगाएंगे, वो भी पतली पतली रखेंगे। अब टमाटर खीरा स्लाइस के ऊपर चीज़ स्लाइस भी रखेंगे और ऊपर से चारों तरफ ऑरिगेनो छिड़केंगे और डालेंगे चिली फ्लेक्स। अब तीसरी ब्रेड पर डालेंगे एक चम्मच मेयोनीज और इसे ब्रेड पर चारों तरफ फैलाएंगे और डालेंगे एक चम्मच गार्लिक बटर। इसे भी ब्रेड पर फैलाएंगे और इसे ब्रेड पर रखेंगे। अब ऊपर से थोड़ा सा गार्लिक बटर लगाएंगे और सैंडविच मेकर में बटर की तरफ़ से रखेंगे। अब दूसरी तरफ़ भी ऊपर की तरफ़ गार्लिक बटर लगाएँगे। आपके पास सैंडविच मेकर नहीं है तो आप इसे तवे पर, कढ़ाई में और किसी में भी बना सकते हैं। अब सैंडविच मेकर को बंद करेंगे और हमारी सैंडविच को पकने में इसमें एक से डेढ़ मिनट लगी है, ये तैयार हो गई है। अब इसे हम निकाल लेंगे। हमारी सैंडविच तैयार हो गई है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, पर हम इसे काटेंगे बड़े वाले चाकू से। इसे हम चार पीसों में काट लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी सैंडविच कितनी अच्छी बनी है। इससे पहले मैं कढ़ाई में बनाने का वीडियो डाला हुआ है, आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। इसमें हमने सभी तरह के फ्लेवर डाले हैं, इस वजह से ये स्पाइसी और पनीर व वेजिटेबल से बच्चों के लिए काफ़ी हेल्दी है। आप बनाएँ और खाएँ। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके बताएँ और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।